Divya Sharma www.myfitnessbeauty.com.
Hello friends, welcome to my YouTube channel. मैं हूं दिव्या शर्मा। आज मैं आपको बताने जा रही हूं कि जिम करने से पहले हमें क्या खाना चाहिए जिससे स्टेमिना बहुत ज़्यादा बढ़ जाए। ये चीज़ बहुत ज़्यादा मायने रखती है कि हम जिम जाने से पहले क्या खा रहे हैं, कौन सी डाइट ले रहे हैं, क्योंकि मोस्टली ऐसे होता है अगर हम ऑयली फूड खाकर जिम करने जाएंगे तो उसका इफ़ेक्ट, या फिर चाय पीकर अगर जाएंगे तो उसका इफ़ेक्ट ये होगा कि हम जिम में अपना पूरा जोर, पूरा स्टेमिना नहीं लगा पाएंगे, क्योंकि ऑयली फूड खाने से तो नेचुरली ऑयल मुंह के थ्रू बाहर आता है और चाय पीने से गैस बनने लगती है। तो ये दोनों ही चीज़ें गलत हैं। तो आज मैं आपको ऐसी छह चीज़ें बताने जा रही हूँ जिसको आप जिम करने से पहले खाएं, और उसका टाइमिंग भी बताऊंगी कि कितने टाइम पहला पहले खाएं ताकि वो आप ताकि जो आप खा रहे हैं वो बड़ी आसानी से आपकी बॉडी में ऑब्जर्व हो जाए। तो आइए जानते हैं ऐसी ही छह चीज़ों के बारे में जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट हैं और बहुत बहुत ज़्यादा यूज़फुल हैं आपके लिए। सबसे अहम होता है पानी। किसी भी कसरत या फिर एक्सरसाइज करने से पहले आपको अपनी बॉडी को हाइड्रेट करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अगर आपकी बॉडी हाइड्रेट नहीं होगी तो आप बहुत जल्दी थक जाएंगे। इसीलिए आप कसरत करने से पहले पानी ज़रूर पी लें, क्योंकि जब भी आप एक्सरसाइज करते हैं जिम में या फिर घर पर जैसे भी, तो उस टाइम पसीना बहुत बाहर निकलता है। इसीलिए आपको एक गिलास पानी ज़रूर पीना चाहिए। ये आप पंद्रह मिनट पहले पी सकते हैं। आप पानी से परहेज बिल्कुल नहीं करें और जिम करने जब कर रहे हैं बीच में से भी एक एक सिप पानी पाँच मिनट सात मिनट के बाद ज़रूर पीते रहें ताकि आपकी बॉडी हाइड्रेट रहे। इसके बाद आता है उबला आलू। वैसे उबले आलू अगर नाम आए तो अपने कहते हैं कि इसमें बहुत ज़्यादा फैट है या फिर ये तो वेट को बहुत ज़्यादा गेन करेगी, लेकिन वो होता है वो आलू जो किसी मक्खन किसी ऑयल में फ्राई किया होता है, वो आलू हंड्रेड परसेंट फैट करेगा, लेकिन ये बॉइल्ड जो आलू होता है ये फैट नहीं करता। आप इसे जिम जाने के थर्टी मिनट्स पहले बड़े आराम से खा सकते हैं। ये इसमें बहुत ज़्यादा कार्बोहाइड्रेट होता है, इसमें केले की तरह पोटेशियम भी बहुत होता है, इसीलिए ये अगर आप ये खा रहे हैं तो आपके अंदर एनर्जी एक टाइप से स्टोर हो जाएगी, तो आप बड़ी ही आराम से अपनी एक्सरसाइज, अपने जिम को कंप्लीट कर सकते हैं।
लेकिन इसे किसी भी टाइप से फैट में कन्वर्ट नहीं करें, यानी कि ऑयल या फिर मक्खन वगैरह कुछ भी नहीं लगाएं। आप सीधा इस पर सेंधा नमक लगाकर और काली मिर्च लगाकर बड़े आराम से खा सकते हैं। और जो वेट गेन करना चाहते हैं वो तो बिल्कुल नहीं सोचें कि उबला आलू है या फिर कैसे भी, वो इसे बड़े आराम से खा सकते हैं। लेकिन एक चीज़ का ध्यान रखें, उबला हुआ आलू कभी भी फैट नहीं करता। इसके बाद बात करते हैं ओट्स की। आप ओट्स को 30 मिनट्स पहले जिम जाने के पहले खा सकते हैं। इसमें खूब सारा फाइबर होता है जो बॉडी के लिए बहुत ही एनर्जी फुल होता है। ये इतना फाइबर भी नहीं होता कि ये आपके पेट में गैस कर दे, लेकिन ये ज़रूर है कि ये आपको स्टेमिना ज़रूर देता है। आप इसको नमकीन ओट्स बनाकर खाएं तो ज़्यादा बेटर होगा। इतना ध्यान रखें, कम से कम ऑयल डालें और ऑयल में आप ऑलिव ऑयल का ही यूज़ करें और आप इसमें ब्रोकली ऐड ज़रूर कर लें। इसके बाद आता है कैफीन। मैंने आपको चाय अवॉइड करी है, लेकिन आप कैफीन यानी कि कॉफ़ी को पीकर जा, जा सकते हैं, जो बहुत जल्दी से आपकी बॉडी में ऑब्जर्व हो जाती है और इसको ऑब्जर्व होने में करीब 45 मिनट लगते हैं। तो आप 30 से 45 मिनट पहले ही कॉफ़ी पीकर जा सकते हैं, जो आपकी बॉडी को 4 से 6 घंटे तक बड़े आराम से स्टेमिना देती रहती है। यह कॉफ़ी जो होती है वो वर्कआउट, प्री वर्कआउट सबसे बेस्ट यानी कि प्री वर्कआउट है। इसके बाद आता है फ्रूट और योगर्ट। वैसे तो योगर्ट बहुत मुश्किल से मिलता है हमारे यहाँ, लेकिन फ्रूट बहुत इजीली मिल जाते हैं। फ्रूट को हमारी बॉडी में डाइजेस्ट होने में 30 से 40 मिनट लगते हैं, इसीलिए आप केला, सेब और अंगूर खाकर बड़ी आराम से जा सकते हैं। अगर आपको योगर्ट अवेलेबल है तो आप एक कटोरी योगर्ट भी 30 से 40 मिनट पहले खा सकते हैं, ताकि आपकी बॉडी एनर्जीफुल बनी रहे। इतना ध्यान रखें कि चीनी को अवॉइड करें, इसमें आप योगर्ट में चीनी ऐड नहीं करेंगे। उसके बाद आता है केला। आप केले को कसरत से यानी कि एक्सरसाइज से 30 मिनट्स पहले खा सकते हैं। दो केले में इतनी एनर्जी होती है कि वो, वो आपका जो वर्कआउट आपने करना है एक घंटा, डेढ़ घंटा, दो घंटे, वो बड़े आराम से, बड़े ही ये कह सकते हैं कि आपको सप्लीमेंट लेने की ज़रूरत नहीं है कि आपको सप्लीमेंट लेने पड़े वर्कआउट के स्टेमिना गेन करने के लिए। आप केले, दो केले खाकर 30 मिनट पहले बड़े आराम से अपना वर्कआउट कंप्लीट कर सकते हैं। इसीलिए आप इसको कंज्यूम करें और अपनी बॉडी को बड़े बढ़िया तरीके से मसल्स को बनाएं, ताकि आपको ये नहीं सोचना पड़े कि हमें कौन सा सप्लीमेंट लेना है। आप बड़े ही आयुर्वेदिक तरीके से, आयुर्वेदिक कहें कि नेचुरल तरीके से अपनी बॉडी के मसल्स को गेन कर सकते हैं।
ये थी इन्फॉर्मेशन ऐसी छह चीज़ों के बारे में जो आप वर्कआउट से पहले खाकर अपने मसल को भी गेन करें और स्टेमिना को भी। ये इन्फॉर्मेशन आपको कैसी लगी प्लीज़ अपने कमेंट्स के द्वारा ज़रूर बताइए। मेरी वीडियो को लाइक करें और अपने फ्रेंड्स के साथ उसे शेयर करें। प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मेरी आने वाली वीडियोस की इन्फॉर्मेशन आपको मिलती रहे। मिलते हैं एक और नई इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ, तब तक के लिए stay healthy, always be happy. Thank you for watching my video. Okay, bye.